Hello everyone, my name is SRPay and welcome back to another case study with me. ये मेरा आज तक का सबसे ज़्यादा, मेरा ही क्या है, बहुत सारे यूट्यूबर्स का आज तक का सबसे ज़्यादा रिक्वेस्टेड केस है। And I can completely understand this thing क्योंकि इस केस में काफ़ी सारी डिटेल्स बहुत ज़्यादा गलत प्रेजेंट करी जाती हैं। सो, मुझे समझ आता है कि क्यों लोगों को इस केस के बारे में जानने की इतनी चुल होती है। ये केस बहुत ही ज़्यादा लंबा है और इसमें बहुत सारी छोटी छोटी डिटेल्स इंपॉर्टेंट है, तो अपना मेंटल थोड़ा सही रखने के लिए मैं इस केस को दो पार्ट में डिवाइड करूंगा। Second part of my video will probably come next week. जो भी होगा just check out the pin comment अगर आप फ्यूचर में ये वीडियो देख रहे हो तो। So without wasting any more time, let's learn about the most insane unsolved case of India revolving around Aarushi Talwar and Hemraj. Aarushi Talwar was born on 24th May 1994 in Delhi, India. Aarushi के घर में बस उसके डैड डॉक्टर rajesh talwar जो कि एक डेंटिस्ट थे, उसकी मॉम डॉक्टर nupur talwar जो कि सेम अपने हस्बैंड जैसे डेंटिस्ट ही थी और एक स्टे होम वर्कर रहता था। इन दोनों ने ही साथ में मेडिकल प्रैक्टिस करी थी उनके ही क्लिनिक में जो कि Noida के सेक्टर 27 में था। एंड दोनों राजेश एंड नुपुर फोर्टिस हॉस्पिटल के पेशेंट्स भी देखते थे, जहां राजेश डेंटल डिपार्टमेंट के हेड थे। और जब हम उनकी जॉब की बात कर ही रहे हैं तो Rajesh I T S dental college जो कि ग्रेटर Noida में ही है वहाँ पढ़ाते भी थे। This is just to paint a picture कि वो लोग फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्टेबल थे। आरुषि राजेश और नुपुर की एक लौती बेटी थी और उसके पेरेंट्स उससे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे क्योंकि आरुषि काफ़ी कठिनाइयों के बाद पैदा हुई थी। आरुषि के पैदा होने से पहले राजेश और नुपुर को प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम हो रही थी और करीब पाँच साल तक ट्राई करने के बाद उन्हें बच्चा नहीं हो रहा था, तो उन्होंने ये डिसाइड करा कि वो आई वी एफ ट्राई करेंगे। जिन्हें नहीं पता है, आई वी एफ एक मेडिकल प्रोसीजर है जहां eggs are fertilized by sperm in either a test tube or elsewhere outside the body. So it was hard, time consuming and quite expensive for them. पर आरुषि के पैदा होने के बाद वो बहुत ही ज़्यादा खुश थे। She was a miracle for them and उनकी रिलेशनशिप आरुषि के साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी थी। They were you know kind of like parents who were friends. और वो लोग अपनी बेटी को रखते भी वैसे ही थे, उसकी हर एक इच्छा पूरी होने देना, उसको किसी भी चीज़ की कमी ना होने देना। एंड जैसे कि मैंने बोला, राजेश एंड नुपुर बहुत ज़्यादा काम करते थे। So because they both were so busy with their work, their clinic, their teaching, तो वो काम करने के बाद हमेशा शाम को घर काफ़ी लेट आते थे। इसलिए उन्होंने एक इन होम सर्वेंट हायर करा था जिसका नाम था Hemraj Banjade. और हेमराज 45 साल के थे। याम प्रसाद बंजाड़े और just called as Hemraj Dharapani village जो कि नेपाल में है वहाँ से आए थे। और आरुषि के घर में as a live in servant काम करना हेमराज ने 2006 में शुरू करा था। हेमराज अपना कमाया हुआ ऑलमोस्ट सारा पैसा नेपाल अपने घर भेजते थे जहां उसकी बीवी और बेटे रहते थे। And from his description, he was actually welcomed into the Talwar's family. Yes, he was a servant there, पर तलवार उसके साथ कुछ इल बिहेव नहीं करते थे। हेमराज के पास उसी घर में रहने के लिए एक रूम भी था। तलवार उसकी हर एक चीज़ के लिए पे करते थे और हेमराज आरुषि को अपनी बेटी जैसे ट्रीट करता था। और हेमराज को छोड़कर इस घर में एक और काम करने वाली आती थी जो कि ज़्यादातर घर में झाड़ू पोछा मारती थी, जिनका नाम था भारती मंडल। वो रोज़ सुबह छः बजे घर की सफाई करने आती थी क्योंकि राजेश और नुपुर को सुबह जल्दी काम पर जाना होता था। पर क्योंकि भारती को काम पर रखे हुए अभी कुछ ही टाइम हुआ था तो नुपुर घर का दरवाज़ा बंद करके रखती थी। और जब सुबह भारती घर में आती थी तो हर दिन हेमराज उठकर घर का दरवाज़ा खोल देता था। पंद्रह मई को आरुषि का लास्ट दिन था दिल्ली पब्लिक स्कूल में समर वेकेशन से पहले, तो वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी घर जाने के लिए। She had made some plans with her friends about what they were gonna do over the summers. और फिर नौ दिन में आरुषि का बर्थडे भी आने वाला था, so she was excited for that as well. Talking about Aarushi, Aarushi school में माइल्डली पॉपुलर थी। She was a typical teenager कि दूसरों के सामने चुप रहना पर अपने दोस्तों के सामने बहुत ही ज़्यादा लाउड बिहेव करना। And according to her friend, पहले तो आरुषि कभी भी अपने लुक्स पर इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देती थी, पर अब वो चौदह साल की होने वाली थी और इस एज में बच्चों को होता ही है कि हमें अच्छा दिखना है या फिर मेरे पिंपल्स आ रहे हैं, राइट। तो आरुषि का अब काफ़ी टाइम इन चीज़ों में जाने लगा था। उसका स्कूल में कोई बॉयफ्रेंड नहीं था, पर वो अपने लुक्स पर, अपनी सोशल स्टैंडिंग पर अब ज़्यादा ध्यान देने लगी थी। And she wanted a guy like S R K. Yes, Aarushi का फेवरेट एक्टर शाहरुख खान था। और एक बार जब आरुषि ने किंग खान को टीवी कमर्शियल में देखा तो उसने अपनी दोस्त को बोला कि काश मैं टीवी में कूद पाती और एस आर के को हग कर पाती। It's safe to say that she wanted a guy with the qualities of King Khan as well. अब हम पंद्रह से सोलह मई टाइम टू टाइम इंफॉर्मेशन के हिसाब से रिविजिट करेंगे और ये देखेंगे कि एक्चुअली क्या हुआ था तलवार के घर में। पंद्रह मई को सुबह करीब छः बज के पंद्रह मिनट पर भारती जी घर पर आई और उन्होंने तलवार के घर की घंटी बजाई, जिसके बाद हेमराज ने रोज की तरह दरवाज़ा खोला और राजेश एंड नुपुर के उठने से पहले ही इन दोनों ने सफाई कर दी थी और उनके लिए खाना रेडी कर दिया था। जिसके बाद नुपुर और राजेश क्लिनिक के लिए निकल गए और आरुषि अपने स्कूल के लास्ट दिन के लिए। करीब डेढ़ बजे nupur talwar आरुषि को स्कूल से पिक करके घर आई, जहां नुपुर, आरुषि और वंदना, जो कि नुपुर की सिस्टर इन लॉ है, उन्होंने घर में लंच करा और फिर आरुषि को घर पे छोड़कर नुपुर और वंदना अपने काम पर चले गए। और दिन भर काम करने के बाद रात के करीब साढ़े सात बजे नुपुर घर वापस आई और रात को साढ़े नौ बजे के आसपास राजेश भी अपने ड्राइवर उमेश शर्मा के साथ Jalvayu Vihar वापस आ गए। Jalvayu Vihar is the society that he stayed in. Now Rajesh Talwar अमीर तो थे, पर जिस जगह वो रहते थे वहाँ कोई पार्किंग नहीं थी। तो राजेश को बिल्डिंग के दरवाजे पर छोड़ने के बाद उमेश गाड़ी लेकर नुपुर के पेरेंट्स के घर गए उसे खड़ी करने, जो कि ज़्यादा दूर नहीं था, वॉकिंग डिस्टेंस पर ही था उनके घर से। फिर करीब नौ बज के चालीस मिनट पर उमेश घर में वापस आया गाड़ी की चाबी और गाड़ी में छूटा हुआ राजेश का बैग देने। उसने दोनों चाबी और बैग हेमराज को दिए और वहां से चला गया। जाते हुए उसने आरुषि और नुपुर को टेबल पर खाना खाते हुए और राजेश को अपने कमरे से बाहर आते हुए देख लिया था। उमेश तलवार के घर से और उस सोसाइटी से बाहर चले गया, जिसके बाद कोई भी ना इस घर के अंदर आया ना ही घर से बाहर गया, according to the watchman of this society. अब जैसा कि मैंने कहा कि आरुषि का बर्थडे नौ दिन में आने वाला था, तो उसे बर्थडे पर एक प्रेजेंट देने के लिए राजेश और नुपुर ने एक कैमरा मंगाया था, सोनी का D S C W one thirty. और खाना खाने के बाद ये कैमरा आरुषि को एज अ अर्ली गिफ्ट देने के लिए नुपुर और राजेश आरुषि के कमरे में गए। कैमरा मिलने पर आरुषि बहुत खुश थी और उसने अपने मॉम एंड डैड की उस कैमरा से फोटोज़ भी क्लिक करी और फोटोज़ के साथ साथ उसने कई सारी शॉर्ट वीडियोज़ भी बनाई इस कैमरा से। और जो लास्ट फोटो इस कैमरा में क्लिक करी गई थी वो दस बज के दस मिनट पर थी। वैसे तो राजेश आरुषि को ये कैमरा उसके बर्थडे पर देना चाहते थे, पर नुपुर ने इंसिस्ट करा कि कल से बेटी के हॉलीडेज़ हैं, so as a early present हम उसे ये दे देते हैं आज ही। You know this will keep her occupied for few days. Camera देने के बाद, फोटोज़ खींचने के बाद और वीडियोस बनाने के बाद नुपुर और राजेश अपने कमरे में चले गए। राजेश रात को करीब ग्यारह बजे तक काम कर रहे थे और काम के सिलसिले में उन्हें ईमेल्स का रिप्लाई करने के लिए इंटरनेट चाहिए था। तो राजेश ने नुपुर को वाईफाई राउटर ऑन करने के लिए कहा, विच अकॉर्डिंग टू राजेश ये राउटर कहीं बार ऑन एंड ऑफ होता था, इसलिए उन्हें वो बार बार ऑन करना पड़ता था जब भी वो ऑफ हो जाता था। तो राउटर ऑन करने के लिए राजेश ने नुपुर को बोला और ये राउटर था आरुषि के कमरे में। नुपुर ग्यारह बजे आरुषि के कमरे में गई और आरुषि का दरवाज़ा खोलने के लिए उन्होंने चाबी का इस्तेमाल करा, क्योंकि इस घर में सभी दरवाजे सेल्फ लॉकिंग थे, जो कि अंदर से तो खुल सकते थे पर बाहर से अगर आपको दरवाज़ा खोलना है तो आपको एक चाबी की ज़रूरत पड़ेगी। तो आरुषि के कमरे के अंदर आकर नुपुर ने देखा कि Aarushi the three mistakes of my life पढ़ रही थी, जो कि चेतन भगत ने लिखी है ऑफ कोर्स। जिसके बाद बिना कुछ आरुषि से बोले नुपुर कमरे के अंदर आई, उसने वाईफाई राउटर ऑन करा, राउटर में ग्रीन सिग्नल होने का वेट करा और वो दोबारा से बिना कुछ बोले उस कमरे से बाहर चले गई, कमरा बंद करते हुए। इसके बाद राजेश ने इंटरनेट के थ्रू मेल्स भेजे और उनका लास्ट मेल 11:45 पर भेजा गया था। पर उसके बाद भी बारह बज के आठ मिनट तक इंटरनेट यूज़ हो रहा था, तो it's assumed कि राजेश बस इंटरनेट पर सर्फ कर रहे होंगे ऐसे ही। अब हर दिन आरुषि रात को करीब एक बजे तक उठी रहती थी, you know just reading और टेक्सटिंग हर फ्रेंड्स, और इसके बाद वो सो जाती थी। तो सिक्सटीन मई को रात के करीब बारह बज के दो मिनट पर आरुषि के एक दोस्त अनमोल ने उसे लैंडलाइन पर कॉल करने की कोशिश करी, जो कि किसी ने नहीं उठाई। इसके बाद बारह बज के तीस मिनट पर अनमोल ने आरुषि को मैसेज भेजा फ़ोन पर, but she never replied to those messages, which was again weird, क्योंकि वो इतना जल्दी नहीं सोती थी। And on top of that अब तो समर हॉलीडेज शुरू हो गए थे, तो कौन बच्चा सोता है हॉलीडेज से पहले, राइट? स्कूल के बच्चे छुट्टी के दिन तो उठे ही रहते हैं, आई थिंक सो। पर इस बारे में ज़्यादा ना सोचकर अनमोल ने आरुषि को मैसेज या फिर कॉल करना बंद कर दिया था। एंड उसने ये सोचा कि शायद से आरुषि सो गई है तो मैं उससे कल बात कर लूँगा, एंड एवरीथिंग वाज सेटल्ड। हम कौन से घंटे तक पहुंच गए? बारह बज के तीस मिनट तक अभी तक ये हुआ था। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं तुम्हें aarushi talwar के घर का या फिर nupur talwar, rajesh talwar के घर का लेआउट प्रॉपरली समझाना चाहता हूँ। This will result in a dragged out long video, I am really sorry about that thing, but I think it is important, so listen carefully. तो जैसा कि मैंने कहा, तलवार्स का घर ग्रेटर Noida में Jalvayu Vihar में था और ये एक नॉर्मल अपार्टमेंट बेस्ड बिल्डिंग थी जहां अंदर जाने के लिए एक मेन गेट था और इस गेट पर दो शिफ्ट में दो वॉचमैन काम करते थे, जिसमें से सेकंड बिल्डिंग के सेकंड फ्लोर पर हाउस एल थर्टी टू तलवार्स का घर था। तलवार्स के घर में तीन बेडरूम थे, जिसमें से एक बेडरूम राजेश और nupur talwar का था, दूसरा बेडरूम aarushi talwar का था और तीसरा रूम और बेडरूम इस हाउस सर्वेंट मतलब हेमराज का था। और इस अपार्टमेंट में अंदर आने के लिए एक ही रास्ता था, जो कि एक मेटल मैश से दो पार्ट में या फिर तीन ग्रिल्स में डिवाइडेड था। अगर तुम्हें इस अपार्टमेंट के अंदर आना है तो तुम्हें इन तीन पार्ट से होकर जाना पड़ेगा। सबसे पहले तो सबसे बाहर का मैश, जो कि धक्का मारकर खोला जा सकता था। उसके बाद बीच का मेटल मैश, जहां पर ज़्यादातर टाइम चटकनी लगी रहती थी, पर इस वाले मैश में तुम बाहर से ताला लगा सकते थे। और फिर घर का डोर, तो बेसिकली घर के डोर से आगे बस दो ही लोहे के मैश थे और ये कहीं घर में होते हैं, पर इस घर की एंट्रेंस में जो बीच का और सबसे बाहर वाला मैश था, उसके बीच से एक दरवाज़ा हेमराज के कमरे में भी खुलता था, या फिर ये दरवाज़ा हेमराज के कमरे से भी खोला जा सकता था। बट पुलिस इंस्पेक्शन के बाद ये पता चला कि ये दरवाज़ा काफ़ी टाइम से बंद पड़ा था और इस दरवाजे को घरेलू सामान ने ब्लॉक करा हुआ था। So this is safe to assume कि जब हेमराज इस घर में मूव हुआ था तो इसने इस दरवाजे के सामने बहुत सारी चीज़ें लगा दी थी। तुम्हारे घर में भी होगा एक ऐसा कोई कोना जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें फेंकी रहती तुम लोगों ने। मेरे घर में भी है, मैं यहाँ पे डब्बे फेंक के रखता हूँ अपने सारे। Why I am saying this thing is because it is safe to assume कि हेमराज ने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें फेंकी थी और वो इस साइड से ये वाला दरवाज़ा कभी नहीं खोलता था जब से हेमराज इस घर में मूव हुआ था। बेसिकली हेमराज के मूव होने के बाद ये वाला दरवाज़ा कभी ओपन नहीं हुआ था। That's what I am trying to say. इसके अलावा हेमराज के रूम से एक और दरवाज़ा था जो कि अंदर घर के लिए खुलता था, जिससे हेमराज कभी भी घर के अंदर या फिर घर से बाहर जा सकता था और यहाँ से हेमराज मेन डोर को एक्सेस भी कर सकता था। तो अगर घर का लेआउट मैं तुम लोग को ईजी वे में समझाऊं, सो फॉर एग्जांपल जब भी भारती जी जो उनकी काम वाली थी, जो झाड़ू पोछा करती थी, जब भी वो सुबह छः बजे घर में आती थी, तो जब वो सुबह काम करने आती थी तो वो गेट से बेल बजाती होंगी, जिसके बाद हेमराज अंदर खुलने वाले दरवाजे से मेन डोर को एक्सेस करता होगा। मेन डोर खोलने के बाद हेमराज बीच वाले ग्रिल को खोलता होगा और उसके बाद सबसे बाहर वाले ग्रिल को या तो हेमराज या फिर भारती जी खुद ही खोल देती होंगी। एंड या because this was an apartment based building, तो इस घर के बगल में ही एक ऊपर जाने के लिए और एक नीचे जाने के लिए सीढ़ी थी। तो हम लोग पहुंच गए थे रात के साढ़े बारह बजे तक। लेकिन इसके बाद के जो इवेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा अनक्लियर हैं, क्योंकि जो फर्स्ट डिस्क्रिप्शन इन अगले आठ घंटे का दिया गया था वो नुपुर और rajesh talwar ने ही दिया था। But the time leading up to it is as followed. On sixteenth May 2008, Bharti Mandal ने तलवार के घर की बेल करीब छः बजे बजाई। इससे छः दिन पहले ही वो यहाँ काम पर लगी थी और पिछले छः दिनों में हर रोज़ हेमराज ही दरवाज़ा खोलता था, क्योंकि राजेश और नुपुर लेट से उठते थे। पर सोलह तारीख को किसी ने भी सीधा दरवाज़ा नहीं खोला। तो भारती ने एक और बार बेल बजाई, ये सोचकर कि शायद हेमराज गहरी नींद में होगा। वो थोड़ा देर रुकी, पर दोबारा से किसी ने भी दरवाज़ा नहीं खोला। इसके बाद भारती ने तीसरी बार बेल बजाई और फिर nupur talwar वहां आई। फाइनली नुपुर ने सबसे अंदर का वुडन डोर खोला और नुपुर मेन डोर से बाहर आई। नुपुर बीच की ग्रिल खोलने के लिए बढ़ी, पर उन्होंने भारती को कहा कि दरवाज़ा बाहर से लॉक्ड है। नुपुर इसके बाद हेमराज को पुकारने लगी, पर कोई रिस्पॉन्स ना मिलने पर नुपुर ने भारती से पूछा कि क्या तुमने हेमराज को देखा? To which Bharti replied that she had no idea as she just arrived there. पर नुपुर को टेंस देखकर भारती ने तब नुपुर को कहा कि शायद हेमराज बाहर दूध लेने गए होंगे और जाते हुए हेमराज ने शायद ये दरवाज़ा लॉक कर दिया होगा। जिसके बाद नुपुर ने भारती को बाहर वेट करने के लिए कहा जब तक हेमराज वापस नहीं आ जाता। पर भारती को और जगह काम करने जाना था, तो उसने नुपुर को एक आइडिया दिया। भारती ने नुपुर को कहा कि आप अपने पीछे बालकनी में जाकर मुझे चाबी नीचे फेंकिए और मैं नीचे जाकर वो चाबी पकड़ लूंगी। और फिर इस आइडिया को सुनकर नुपुर इसके लिए मान गई। और फिर इसके बाद भारती नीचे और नुपुर घर के अंदर वापस चली गई। घर के अंदर जाते हुए नुपुर ने हेमराज को एक और बार पुकारा, जो कि भारती ने सीढ़ी से नीचे जाते हुए सुन लिया था। और फिर घर के अंदर जाने के बाद नुपुर ने हेमराज को कॉल करा, जो कि उठते ही कट गया था, which could mean this thing that his phone was switched off. पर पुलिस का कहना कुछ और था इस बारे में। ये थोड़ा बाद की बात है, लेकिन ये फ़ोन का डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ मैं तुम्हें। जब बाद में पुलिस ने नुपुर के फ़ोन को ट्रैक करा और इस हेमराज की कॉल को ढूंढा तो उन्हें ये पता चला कि जब ये कॉल कट हुआ था तब हेमराज का फ़ोन उस ही बिल्डिंग में था। सॉरी, नाउ कमिंग बैक। इसके बाद घर के ग्रिल की चाबी लेकर नुपुर पीछे आई अपनी बालकनी में और उन्होंने भारती से चाबी फेंकने से पहले कहा कि मेन एंट्रेंस में एक बार जाकर देख, शायद से दरवाज़ा हिलाने से ही खुल जाए। पर भारती ने कहा कि अब मैं नीचे आ चुकी हूँ तो आप चाबी फेंक ही दो, मैं बार बार ऊपर नीचे क्यों करूँ। तो नुपुर ने बालकनी से चाबी फेंकी और चाबी पकड़ने के बाद भारती वापस बिल्डिंग में आई। ये नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे करने में भारती को करीब दो मिनट लगे होंगे। सेकंड फ्लोर पे थे बिल्डिंग, सो इतना ज़्यादा ऊपर भी नहीं था, इसलिए दो मिनट लगे होंगे उसे। Now moving forward, according to Nupur Talwar, अब तक राजेश भी उठ गए थे और राजेश ने उठते ही लिविंग रूम में एंटर करा, जहां उन्हें एक स्कॉच की बॉटल उनके डाइनिंग टेबल पर दिखी और यह स्कॉच विस्की की बॉटल बिल्कुल खाली थी, which was weird to Rajesh, क्योंकि पंद्रह तारीख को उन सब ने साथ में ही खाना खाया था और किसी ने भी शराब नहीं पी थी। सो ये बॉटल यहाँ पर क्या कर रही थी? ये स्कॉच की बॉटल निकालने का बस एक ही जरिया था, उनके लिविंग रूम में एकदम कोने में। सो इस वाले कोने में एक वुडन स्लाइड डोर के पीछे राजेश अपनी सारी बॉटल्स रखता था। सो सीधा देखने पर पता तो नहीं चलता था, पर जिसको पहले से पता हो ये चीज़ कि इस स्लाइडिंग डोर के पीछे दारू की बोतल है, वो वहां से दारू निकाल सकता है। राजेश ने नुपुर से पूछा कि ये शराब किसने पी और यहाँ किसने रखी, तो Nupur said that she had no idea. जब अचानक राजेश के दिमाग में कुछ अलार्म बजा और वो भागकर आरुषि का कमरा चेक करने गए। अब जो ये सारा पर्सपेक्टिव है वो या तो rajesh talwar की साइड से है या फिर nupur talwar की साइड से है या फिर ये पुलिस की तरफ से है। So just keep that thing in mind. All of this can be true, but इसका एकदम हंड्रेड परसेंट सच होना it is very unlikely. Aarushi के रूम में सेल्फ लॉकिंग डोर थे और ये डोर हर सुबह जनरली लॉक ही रहता था और पंद्रह मई की रात की तरह भी वो बाहर से एक ही की के थ्रू खोला जा सकता था। पर इस दिन राजेश को अजीब सा लगा जब उन्होंने देखा कि आरुषि के रूम का दरवाज़ा थोड़ा खुला हुआ था और राजेश जब आरुषि के रूम के अंदर गए तो उन्होंने देखा कि आरुषि की बॉडी उसके बिस्तर पर मरी पड़ी है। उसकी बेडशीट और उसके गले पर खून के निशान थे। ये देखते ही राजेश जोर जोर से चिल्लाकर रोने लगे और अब तक नुपुर भी वहां आ चुकी थी, पर नुपुर ये सब कुछ देखने के बाद वहां पर कुछ सेकंड्स के लिए चुपचाप खड़ी रही शॉक की वजह से। जो ये ऊपर वाली स्टेटमेंट थी ये nupur talwar की साइड से थी। इसी दौरान भारती अब तक घर के सबसे बाहर वाले गेट पर पहुंच चुकी थी और जब उन्होंने सबसे बाहर वाले गेट को ज़ोर से पुश करा, देन टू हर सरप्राइज वो गेट अब खुल गया था बिना किसी की के यूज़ करे हुए। फिर अंदर बढ़ने पर भारती ने ये नोटिस करा कि जो ये मिडल ग्रिल थी ये भी बस लैच से अटकी हुई थी, बस लैच से अटकी हुई थी, ना कि इस पर लॉक लगा था। तो उन्होंने कुंडी खोली और वो दरवाजे के अंदर गई। Okay, before we go any further I need to explain this latch to you. कई सारे दरवाजे ऐसे होते हैं कुंडी वाले, तुमने देखे होंगे, जिनकी कुंडी तो होती है बाहर से, पर वो कुंडी अंदर से भी हाथ डालकर बंद हो सकती है। So it is important to keep this detail in mind as well. तो इसके बाद भारती लास्ट और मेन डोर से अंदर आई और उसने ये सुना कि राजेश और नुपुर रो रहे थे। भारती आरुषि के कमरे की तरफ चल रही थी, तभी अचानक नुपुर तेज चलते हुए भारती के पास आई और उसे पकड़कर आरुषि के कमरे में ले गई। नुपुर उस कमरे के अंदर गई, पर भारती फिर भी आरुषि के कमरे के दरवाजे पर खड़ी थी। इस समय आरुषि की बॉडी के ऊपर एक फ्लैनल ब्लैंकेट थी, तो नुपुर ने आरुषि की बॉडी के पास जाकर ये ब्लैंकेट निकाली और कहा कि देखो ये हेमराज क्या कर कर चले गया। दोनों ही पेरेंट्स ने बस हेमराज को बार बार आरुषि के मर्डर के लिए ब्लेम करा। And according to Bharti, Nupur बार बार बस यही बोल रही थी कि भारती देखो हेमराज ये क्या करके चले गया। नुपुर का गला देखकर भारती काफ़ी ज़्यादा शॉक में थी, तो she did not move for quite few seconds. उसके बाद उन्होंने rajesh talwar को देखा जो कि बहुत ज़्यादा सॉब कर रहे थे और nupur talwar की तरफ बढ़ रहे थे। And then when Bharti came to her senses, वो जल्दी से बाहर भाग कर गई नेबर्स को बताने के लिए कि आरुषि बेबी का किसी ने खून कर दिया है। पिछले दिन से ये पहली बार था जब आरुषि के मर्डर की न्यूज़ उस अपार्टमेंट से बाहर आई थी, वो भी भारती के थ्रू। तो भारती बाहर कुछ नेबर्स और बाकी लोगों को बताकर घर में वापस आई और नुपुर को कंसोल करने लगी। उसके बाद कुछ देर बाद भारती ने राजेश से पूछा कि क्या मैं आज भी घर की सफाई करूं? तो राजेश ने जवाब में कहा नहीं। जिसके बाद भारती को लेट हो रही थी तो वो यूजुअल दूसरे लोगों के घर अपना काम करने चले गई। नाउ इसके बाद तलवार्स ने पुलिस को कॉल नहीं करा। सबसे पहले उन्होंने अपने फ्रेंड्स और फैमिली को इन्फॉर्म करा कि क्या हुआ है घर में। पर एक तलवार्स का नेबर जो उनके अपार्टमेंट के नीचे ही रहता था, उन्होंने उस बिल्डिंग के वॉचमैन वीरेंद्र सिंह को कहा कि पुलिस को जल्दी ही कॉल कर और सारी सिचुएशन समझा। वीरेंद्र ने पुलिस को कॉल लगाया, पर इस समय काफ़ी लोग मेन गेट से अंदर तलवार के अपार्टमेंट की तरफ जा रहे थे और जब तक पुलिस वहां आई तब तक करीब पंद्रह लोग तलवार के अपार्टमेंट में मौजूद थे। और खून की बात सुनकर कई सारे पड़ोसी भी अलग-अलग बिल्डिंग से भी उस अपार्टमेंट के अंदर घुसे जा रहे थे, जिसकी वजह से कई सारे लोगों के हाथ लग रहे थे इधर उधर, कई सारी चीज़ें छुई जा रही थी और कई सारे एविडेंसेस के साथ टेम्पर हो रहा था। पुलिस ने कहा था ये बाद में कि उन्होंने साइट पर पहुंचते ही एविडेंसेस कलेक्ट करने की कोशिश करी थी, पर उस समय वहाँ इतने लोग थे कि कुछ भी कलेक्ट कर पाना बहुत मुश्किल था। और बाकी लोगों के फिंगरप्रिंट्स की वजह से भी वो सारे एविडेंसेस कुछ ज़्यादा यूजफुल नहीं थे, पर पुलिस ने एक बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल डिस्कवरी करी यहाँ पर खुद की सर्च से और जो वॉचमैन वीरेंद्र सिंह ने बताया था उसकी मदद से भी। और वो ये थी कि उस बिल्डिंग में 15 मई रात 10 बजे से 16 मई सुबह 6 बजे तक ना तो कोई आया था और ना ही कोई वहाँ से बाहर गया था, क्योंकि वीरेंद्र वहाँ पर ड्यूटी कर रहा था और उसने किसी को भी इस टाइम पीरियड में इधर आते जाते हुए नहीं देखा था। आठ बजे तक वहाँ न्यूज़ इतनी फैल गई थी कि वहाँ मीडिया भी पहुँचने लग गई थी। नाउ आरुषि की बॉडी सबसे पहले rajesh talwar ने देखी थी। The way he described it was कि आरुषि का गला बहुत डीपली काटा गया था और उसके सर के लेफ्ट साइड पर कुछ चोट की निशान थी, आईब्रो के ठीक ऊपर। उसकी बॉडी के ऊपर एक वाइट फ्लेनल चादर थी और बेडशीट पर खून के धब्बे थे और उसके सर के पास उसका स्कूल बैग और कुछ खिलौने रखे गए थे, जिनमें से किसी में भी कोई खून के धब्बे नहीं थे, which could only mean one thing that they were placed there afterwards, ये दिखाने के लिए कि ये सब कुछ फ्रेम करा गया है। जो चोट आरुषि के सर पर थी वो बहुत फोर्सफुल लग रही थी, पर राजेश ने उस चोट को ध्यान से नहीं देखा था उस समय तो डिटरमाइन कि क्या वो किसी ने मारा या लड़ते हुए लग गई थी उसके। पर खून मेनली आरुषि की ब्लू ड्रेस पर, पिलो पर, बेडशीट पर और आरुषि के डोर पर था। आरुषि की बॉडी, उसकी मैट्रेस और डाइनिंग टेबल में रखी हुई स्कॉच की बॉटल पोस्टमार्टम के लिए भेजी गई, जिसमें से स्कॉच की बॉटल में दोनों आरुषि और हेमराज के फिंगरप्रिंट्स और खून के धब्बे मिले थे। और जो मैट्रेस आरुषि की भेजी गई थी उसमें बस आरुषि का ही डीएनए था। पुलिस के अकॉर्डिंग जब वो आरुषि के रूम में पहुंचे तो ये चीज़ तो क्लियर थी कि उसकी बॉडी को फ्रेम करा जा रहा था, क्योंकि घर से कुछ भी चोरी नहीं हुआ था एक्सपेंसिव, ना ही वहाँ फोर्स एंट्री थी एक्सेप्ट आरुषि's फ़ोन। उस घर से बस आरुषि का फ़ोन चोरी हुआ था, या फिर उस घर से बस आरुषि का फ़ोन गायब था, which means कि किसी ने जानबूझकर आरुषि की बॉडी को उस स्टेट में वहाँ पे प्लेस करा था टू फ्रेम अ पर्सन और मोर। जो ये एविडेंसेस भेजने का काम था, ये मैंने बोला था बहुत ही ज़्यादा जल्दी है, पर ये इतने जल्दी नहीं हुआ था। पुलिस ने इस केस में काफ़ी लापरवाही करी है, this is no news to anyone. इसलिए आरुषि की बॉडी उस बेड पर काफ़ी देर तक पड़ी रही थी। पर उससे पहले घर में माहौल ये था कि बेटी का कत्ल हो गया और हेमराज जो नौकर था वो गायब है, जिसकी वजह से शुरू से ही राजेश ने अपनी बेटी का खूनी, अपनी बेटी का मर्डरर हेमराज को ठहरा दिया। राजेश और नुपुर भी बार बार पुलिस को ये बोलते रहे कि आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो यहाँ पर, हेमराज ने ही हमारी बेटी को मारा है, इसलिए वो उसे मार के भाग गया, आप यहाँ पर वक्त ज़ाया ना करें, उसे जाकर ढूंढें। यहाँ अपार्टमेंट में एविडेंसेस कलेक्ट करने में आप अपना टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो। और उन्होंने पुलिस को पच्चीस हज़ार रुपये भी देने की डील करी अगर वो नेपाल जाकर सीधा हेमराज को पकड़ लें एज राजेश थॉट कि कत्ल करने के बाद हेमराज नेपाल घर अपने वापस भाग गया होगा, तो police also did not have any leads, इसलिए कुछ सेकंड के लिए पुलिस ने भी राजेश की स्टोरी को सच मान लिया। उन्होंने कहा कि ये एक ओपन एंड शट केस है क्योंकि मुजरिम कत्ल करके यहाँ से भाग गया है। और उसके बाद पुलिस भी इस कंक्लूजन पे पहुंची। इस कंक्लूजन पे नहीं, पुलिस ने उस टाइम पर यह स्टोरी बनाई थी। राजेश और नुपुर के सोने के बाद हेमराज ने राजेश की वाइन कलेक्शन में से एक विस्की की बोतल निकाली। वो बोतल आधी से थोड़ा ज़्यादा भरी हुई थी, पर हेमराज ने वो पूरी बोतल शराब की पी ली, जिसके बाद उसकी नीयत खराब हुई और हेमराज आरुषि के कमरे में गया, जहां उसने आरुषि के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करी। और जब आरुषि ने रेजिस्ट करा, मना करा इस चीज़ के लिए, तो हेमराज ने नेपाली खुकरी के हैंडल से पहले तो आरुषि के सर में दो बार चोट मारी और फिर उसी खुकरी की ब्लेड से उसने आरुषि का गला काट दिया। सी, पुलिस की story was kind of believable, पर जो ये खुकरी नाइफ का जो ये मेंशन था, दिस वाज वेरी वियर्ड, क्योंकि आरुषि के पेरेंट्स ने पहले ये कभी भी नहीं बोला था कि हेमराज के पास ये खुकरी है या फिर ये नाइफ है। इनफैक्ट आरुषि के पेरेंट्स ने पहले कभी भी हेमराज के पास ये नाइफ या फिर ये खुकरी देखा ही नहीं था। अगर हम चाकू की बात कर रहे हैं तो उस घर में बस दो ही चाकू थे और वो दोनों ही किचन के थे, जिनमें ना ही कोई ब्लड स्टेन पाया गया था, ना ही कोई डीएनए पाया गया था, उसमें नॉर्मल खाना लगा हुआ था। Then how did police assume this thing कि हेमराज के पास खुकरी चाकू था? How did they assume भी मारो गोली, उनके दिमाग में ये चाकू आया ही कहाँ से, राइट? या फिर पुलिस ने कैसे अज्यूम करा कि हेमराज ने इसी चाकू को यूज करके, इसी वेपन को यूज करके आरुषि को मारा था? इट इज पॉसिबल कि पुलिस ने यह सोचा होगा कि शायद नेपाली है तो उसके पास ऐसा कोई चाकू हो सकता है, पर तलवार के घर में ऐसा कोई भी चाकू, ऐसा कोई भी खुकरी नहीं मिली। Then how did they get to this conclusion? But sadly इस केस में ये उन पॉइंट्स में से है जिसका कोई भी कंक्लूजन नहीं है, जिसका कोई भी कंक्लूजन नहीं है, जो पॉइंट कहीं भी जाकर सॉल्व नहीं होता है। और आगे जाके तुम लोग ये देखोगे कि ऐसे कई सारे पॉइंट्स हैं इस केस में। That is why this is the biggest unsolved Indian case ever. But carrying on, according to police ये पीसेस आपस में एकदम परफेक्टली अलाइन हो रहे थे और पुलिस ने बीस हजार रुपये नगद इनाम पर भी लगा दिए थे जो भी हेमराज के वेयर अबाउट्स की कोई भी सॉलिड इन्फो अगर पुलिस को देता तो। पुलिस हेमराज को ढूंढ रही है। And now coming back to Aarushi. Aarushi की बॉडी सुबह करीब साढ़े आठ बजे पोस्टमार्टम के लिए भेजी गई थी दो पुलिस कांस्टेबल्स के साथ, जिनके साथ राजेश का भाई दिनेश तलवार और उनका ड्राइवर उमेश शर्मा और एक राजेश का बचपन का दोस्त चड्ढा भी साथ गए थे, जिससे राजेश के भाई दिनेश ने ये कहा कि वो पोस्टमार्टम की जगह बिल्कुल भी सूटेबल नहीं थी। ना ही वहाँ प्रॉपर टूल्स थे, ना ही वहाँ प्रॉपर वेंटिलेशन था और ना ही वहाँ आइस चेम्बर था। तो ये पोस्टमार्टम के लोग बॉडी को कहाँ रखने की सोच रहे थे? दिनेश तलवार ने एक प्रॉपर प्लेस कांस्टेबल से रिक्वेस्ट करी आरुषि की बॉडी के लिए, पर उन्हें साइलेंस कर दिया गया। और प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद करीब दिन के एक बजे आरुषि की बॉडी को घर वापस लाया गया और फिर तलवार के घर में ही लिविंग रूम में आरुषि की बॉडी को आइस के ऊपर लेटाया गया और उसके बाद घर से करीब चार बजे आरुषि की बॉडी को क्रीमेशन के लिए ले जाया गया। पुलिस भी थी वहां पर, पर राजेश ये बार बार फोर्स कर रहा था कि आरुषि की बॉडी को क्रीमेट करो, आरुषि की बॉडी को क्रीमेट करो, which like a lot of thing in this case was weird. इतना फोर्स क्यों कर रहे थे राजेश? पर बाद में उन्होंने अपने डिफेंस में ये कहा कि उनके बुजुर्गों ने उन्हें काफ़ी फोर्स करा था, कहा था कि मरने के बाद बॉडी को इस स्टेट में नहीं रहना चाहिए, उसे शांति नहीं मिलेगी। और बॉडी डिकम्पोज भी बहुत ज़्यादा जल्दी हो रही थी गर्मी की वजह से, तो उससे बदबू आना शुरू हो गया था, तो इसीलिए राजेश ने क्रीमेशन के लिए इतना ज़्यादा फोर्स करा था उस टाइम पर। और राजेश ने यह भी कहा बाद में कि पुलिस से पूछकर, कांस्टेबल से पूछकर ही उन्होंने क्रीमेशन की बात छेड़ी थी उस टाइम पर। और उसके बाद वो क्रीमेशन के लिए भी इसलिए ले गए क्योंकि पुलिस ने राजेश से कहा कि अब उन्हें आरुषि की बॉडी से और कोई इन्फो नहीं निकालनी है, उनकी बॉडी पर अब कोई एग्जामिनेशन नहीं करना है और अब उनकी बॉडी रिचुअल्स के लिए ले जाई जा सकती है, जो कि आगे जाकर पुलिस ने फोर्सफुली डिनाई करा था, but we will get to that point. Well, इसके बाद पुलिस हेमराज को ढूंढने लग गई, बट वो मिल ही नहीं रहा था। तो पुलिस वालों ने ये पूछा कि हेमराज का कोई करीबी दोस्त या फिर कोई करीबी रिश्तेदार है जो यहाँ आसपास रहता है। और फिर पुलिस को जीवन शर्मा के बारे में पता चला, जो कि हेमराज का सन इन लॉ था। वो भी यहीं पास में रहता था, पर काम कुछ और करता था। और हाँ, जीवन और हेमराज रेगुलर बेसिस पर मिलते थे। तो पुलिस गई फिर जीवन के पास इंफॉर्मेशन निकालने के लिए, but this was a very big mess. अपना फ्रस्ट्रेशन और अपना गुस्सा पुलिस वालों ने जीवन पर निकाला। उसे घर से मार मार कर वो थाने ले गए और उन्होंने जीवन से बार बार पूछा कि कहाँ है Hemraj, but Jeevan did not know anything about Hemraj. They even threatened him to put him behind bars, but he still stuck to his answers कि सर, मैं उनसे तीन दिन से नहीं मिला हूँ, आप मुझे बताओ तो हेमराज दादा ने करा क्या है। जिसके बाद पुलिस ने उसे हेमराज का कांड बताया। जब जीवन को पूरी बात के बारे में पता चला कि हेमराज आरुषि को मारकर भाग गया था, तो ही वॉज इन डिसबिलीफ। उसे विश्वास नहीं हुआ इस बात का और उसने ये चीज़ एक्सेप्ट भी नहीं करी। जिसके बाद this thing got to police nerves and उन्होंने जीवन को दोबारा से मारा। They told him कि अगर वो नेपाल भाग गया है तो हम तुझे यहाँ से नेपाल ले जाएंगे और हम भी तेरे साथ चलने के लिए तैयार हैं। So this thing was happening with Jeevan. Now back to Talwar's place. Aarushi के मैट्रेस के कुछ पार्ट काट कर फॉरेंसिक लैब भेज दिए गए थे, जिसके साथ आरुषि का पिलो और कपड़े भी थे। और क्योंकि अब मैट्रेस से बहुत बदबू आ रही थी, तो शर्मा जी, जो राजेश का ड्राइवर था, उसने सोचा कि इस मैट्रेस को ऊपर छत में कहीं धूप में रख देते हैं अभी के लिए। अभी बदबू आ रही है और यहाँ अंदर रखना इस चीज़ को ठीक नहीं है क्योंकि बहुत सारे लोग आ रहे थे वहाँ पे, तो अभी छत में रख देते हैं, फिर बाद में देखेंगे कि क्या करेंगे इसका। और उन्होंने वहाँ मौजूद एक ऑफिसर से पूछा कि क्या हम इस मैट्रेस को मूव कर सकते हैं या फिर छत में रख सकते हैं, और इस ऑफिसर ने उस मैट्रेस को मूव करने की परमिशन दे दी थी। As you know this was evidence, so it was crucial. पर जब ये लोग इस मैट्रेस को छत में लेके जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि जो छत में जाने वाला रास्ता है, जो छत में जाने वाला दरवाज़ा है, वो बंद है। शर्मा पूछते रहे ये चीज़ की चाबी कहाँ है, तो कोई बोलता है इसके पास है, कोई बोलता है उसके पास है, पर कोई भी चाबी लाया नहीं उस छत के दरवाजे की टिपिकल इंडियन वे में। उसके बाद शर्मा ने एक पड़ोसी की बिल्डिंग की दादी से पूछा कि क्या हम ये मैट्रेस आपकी छत में डाल सकते हैं, तो उन्होंने इस चीज़ के लिए हाँ कह दिया। और फिर करीब चार बजे शाम को शर्मा और तीन और लोग ने मिलकर ये मैट्रेस पड़ोस की बिल्डिंग में डाल दी और वापस आते हुए उन्होंने उस टेरेस का दरवाज़ा बंद कर दिया। इसके बाद पुलिस से परमिशन लेकर तलवार ने पूरे घर को साफ करा दिया with the help of three people. They literally scrubbed each and every inch of the house, क्योंकि राजेश को ये पूरा घर एकदम साफ चाहिए था। और जब ये घर साफ हो रहा था तो वहाँ पे एक कांस्टेबल और एक फीमेल पुलिस इंस्पेक्टर भी थी। बट अगेन राजेश के पार्ट से ये सब कुछ एकदम रश लग रहा था क्योंकि उसने घर एकदम साफ चाहिए था। एज इफ राजेश एविडेंस छुपाने का या फिर एविडेंस मिटाने का ट्राई कर रहे थे। But whatever the motive was, घर पूरा साफ हो चुका था। अब आरुषि की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई और इस रिपोर्ट में कुछ अजीब सी डिटेल्स निकली बाहर। अभी तक सभी को, इंक्लूडिंग पुलिस को, सभी को ये लग रहा था कि हेमराज ने आरुषि का गला काटकर उसका कत्ल करा है, पर पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये बाहर आया कि आरुषि की मौत सर में चोट लगने की वजह से हुई थी और उस चोट की वजह से उसके सर में एक ब्लड क्लॉट बन गया था and she died because of that blood clot. और आरुषि का गला बाद में किसी एक्सटर्नल मीन से काटा गया था। गला काटने की प्रक्रिया बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइजली और बहुत टाइम लेकर करी गई थी, ना कि जैसा पहले पुलिस को लगा था कि हड़बड़ी में हेमराज ने आरुषि का गला काट दिया था। तो किसी भी चीज़ से उसका गला कटा हो सकता था, जैसे कि एक प्रॉपर डॉक्टर का सर्जिकल नाइफ या फिर एक खुखरी। फॉरेंसिक रिपोर्ट्स में आरुषि के ऊपर हुए गए असॉल्ट के ऊपर भी डिटेल्स आई एंड इट वाज कि आरुषि पर किसी ने भी कोई भी ज़बरदस्ती या फिर असॉल्ट नहीं करा था। बट जब आरुषि की बॉडी लाई गई थी then everyone notice that she was wearing PJs और रिपोर्ट्स के हिसाब से आरुषि को मारने के बाद उसका अंडरवेयर और पीजेस निकाले गए थे, उसके प्राइवेट पार्ट को क्लीन करा गया था और फिर बिना अंडरवेयर के उसे पीजेस वापस पहनाए गए थे, जो कि एक बहुत ही अजीब सी डिटेल है। एक और इन्फॉर्मेशन ये बाहर आई कि आरुषि के पीजेस में और वेजनल एरिया के पास दो डिफरेंट लड़कियों के डीएनए मिले, जिसमें से एक तो आरुषि का था पर दूसरा अनआइडेंटिफाइड ही रह गया। ये भी एक क्रूशियल इन्फॉर्मेशन हो सकती थी इस केस में, पर बाद में ये रिपोर्ट्स बार बार चेंज हुई कि नहीं, आरुषि के पीजेस में एक ही डीएनए मिला था। कभी कहते कि Aarushi had a normal vagina size, तो कभी कहा गया कि नहीं, उसकी वजाइना बहुत बड़ी थी, which could prove that she was sexually active. पर जब आरुषि की रिपोर्ट्स बाहर रिटेस्ट के लिए भेजी गई थी तो मैजिकली हमेशा के लिए वो रिपोर्ट्स गायब हो गई। नाउ ये कोई एक ऐसा आदमी ही कर सकता है जो ये छुपाना चाहता हो that Aarushi was sexually active. और कोई भी रीज़न नहीं दिखता है इस चीज़ में। And later on in this case CBI ने भी ये मेंशन करा था कि दिनेश तलवार, जो कि राजेश के भाई थे, उन्होंने पोस्टमार्टम लैब में कॉल करके ये कहा था कि प्लीज़ अगर आरुषि की बॉडी पर अगर कोई भी असॉल्ट के निशान हो तो उन्हें रिपोर्ट्स में मेंशन ना करें। कुछ भी हो सकता है या फिर ये भी हो सकता है कि सच में गलती से ये रिपोर्ट्स मिस हो गई हों। And the last thing in this report was कि आरुषि का कत्ल 12 बजे से 2 बजे के आसपास हुआ था। फॉरेंसिक रिपोर्ट्स कभी भी एग्जैक्ट टाइम नहीं बता सकती किसी की भी मौत का, सो इसलिए वो हमेशा एक टाइम फ्रेम देते हैं कि इतने से इतने के बीच में हुआ होगा किसी का murder. The hunt for Hemraj was still on though. Police अब हेमराज के सन इन लॉ के कुछ दोस्तों को भी बुलाने लगे थी अब क्वेश्चनिंग के लिए, और जीवन को तो वो और भी ज़्यादा मारने लग गए थे। बट जीवन से कोई इन्फॉर्मेशन ना मिलने के बाद पुलिस ऑफिसर्स ने अपनी एक टीम नेपाल भेजने के लिए तैयार करी, जहां हेमराज की फैमिली रहती थी, और वो ये भी चाहते थे कि जीवन को भी उनके साथ भेज दिया जाए। पर तभी जो पुलिस ऑफिसर जीवन को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, उन्हें एक फ़ोन कॉल आया which changed the narrative of this whole case. जब सुबह शर्मा, जो कि राजेश का ड्राइवर था, तो जब शर्मा जी आरुषि की मैट्रेस को छत पे लेकर जा रहे थे तो उनके साथ भीड़ भी जा रही थी, क्योंकि सभी को देखना होता है इंडिया में। तो जब वो लोग छत पर जा रहे थे तो उन्होंने ये नोटिस करा कि leading to that door, leading to that छत का डोर, वहाँ पे बहुत सारे खून के छींटे हैं। साइड बार्स पर खून के निशान थे और एकदम टॉप की सीढ़ी पे खून के धब्बे लगे हुए थे। और जो तलवार की छत का टेरेस का डोर था, जो वहाँ पर डोर था, उसके हैंडल पर और भी ज़्यादा खून के धब्बे लगे हुए थे। तो जितने भी लोग ऊपर गए थे उनमें से किसी एक ने बताया पुलिस को कि यहाँ तो दरवाजे पे खून के निशान लगे हुए हैं। You know this could have been an evidence, but police in this case was so lazy. क्या बताऊँ मैं तुम लोग को। उन्होंने बस नीचे से ही लोगों से पूछा कि क्या तुम लोगों ने सुबह देखे थे वहाँ पे खून के निशान? तो लोगों ने कहा नहीं। तो पुलिसमैन ने ये कहा कि जब तुम लोग मैट्रेस को ऊपर छत में लेके जा रहे होंगे तो सब शायद से बार्स पर या फिर ज़मीन पर कहीं आरुषि के खून लग गए होंगे, वो खून के धब्बे हैं वहाँ पे। And this policeman and his team, they never went up. वो छत पर उस दिन कभी ये चेक करने गए ही नहीं कि वो खून के निशान किसके थे। उन्होंने ना तो पहले दिन किस चीज़ का सैंपल लिया, ना पहले दिन उन्होंने ढंग से छानबीन करी, और ना ही उन्होंने इस सीढ़ी के ब्लड सैंपल्स कलेक्ट करे। तुम पुलिस वाले हो, तुम लोग चाहो तो इन्वेस्टिगेशन के नाम पर पूरा एरिया बंद करा सकते हो, तुम लोग चाहो तो इन्वेस्टिगेशन के नाम पर तुम कोई भी दरवाज़ा तोड़ सकते हो, बट नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ इस केस में। एक भी पुलिस वाला छत पर नहीं गया। वेल ऑन सेवनटीन्थ में, सो सब कुछ होने के अगले दिन aarushi talwar के पेरेंट्स आरुषि की अस्थियां लेकर हरिद्वार जा रहे थे। पर तलवार के घर में उनके भाई दिनेश और राजेश के ओल्ड फ्रेंड एक एक्स डीएसपी के के गौतम भी थे, जो पूरी जगह का मुआयना कर रहे थे। तो जब के के Gautam, I am just gonna say Gautam, so जब गौतम जी वहाँ पहुँचे तो उन्होंने देखा कि टेरेस की सीढ़ियों पर खून के धब्बे लगे हुए हैं। तो उन्होंने वहाँ मौजूद इंस्पेक्टर से पूछा कि छत में क्या है, but that policeman he could not answer, क्योंकि ये लोग तो छत में गए ही नहीं थे। तो गौतम जी ने, जो उस समय इस केस के इंचार्ज थे, उस पुलिस ऑफिसर को कॉल लगाया और डांटा कि तुम लोग ढंग से इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं कर रहे हो, खून के निशान लगे हैं छत की सीढ़ियों पर और पुलिस डिपार्टमेंट में किसी को भी इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। गौतम जी ने कहा कि ऐसा हो सकता है कि खूनी खून करके छत के थ्रू भाग गया हो। तो उस पुलिसमैन ने कहा कि 16 मई को, सो पिछले दिन, उन्होंने राजेश से, उन्होंने rajesh talwar से उस छत की चाबी मांगी थी और राजेश ने उस पुलिस वाले से कहा कि मैं अभी इस छत की चाबी लेकर आता हूँ, पर फिर राजेश उस छत से नीचे गया और फिर कभी वापस नहीं आया। और उससे भी बड़ा सरप्राइज ये था कि इस इंस्पेक्टर ने कभी वापस राजेश से पूछा भी नहीं कि छत की चाबी कहाँ है। ही सेड कि उस दिन गर्मी हो रही थी तो टेरेस की जो सीढ़ियाँ थी वहाँ पे गर्मी लग रही थी मुझे, तो मैं इसलिए नीचे आ गया वहाँ से और मैं फिर इस पूरी बात को भूल गया। This is the extreme case of negligence that was shown by the Noida police over here. There is literally no excuse for this kind of behaviour. बाद में कोर्ट में CBI टीम ने कहा कि 90% of evidences were either destroyed और were tampered with by the police. तो तुम सोच सकते हो कि उन पहले 6 घंटों की इन्वेस्टिगेशन कितनी इंपॉर्टेंट थी। गौतम जी पुलिस वाले को डांट रहे थे, पर दिनेश को ये डर था कि कहीं कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन छत में ना छूट गई हो। एंड ही इंसिस्टेड कि प्लीज़ गौतम जी एटलीस्ट आप तो इस दरवाजे को खुलवाइए। तो उसके बाद गौतम जी ने एसपी महेश मिश्रा को कॉल करा और डिमांड करा कि ये लॉक जल्द से जल्द खुल जाना चाहिए। अब एक्स डी एस पी भाई वजन तो होता ही है ना। तो महेश मिश्रा ने गौतम जी से कहा कि सर आई प्रॉमिस यू, मैं वहाँ खुद आकर ये दरवाज़ा खोलूंगा आपके लिए, मैं वहाँ आऊँगा और खुद इस ताले को अपने हाथ से तोड़ूंगा। और वही हुआ। मिश्रा अपने कुछ ऑफिसर्स के साथ वहाँ आए और फाइनली उन्होंने इस टेरेस के दरवाजे का ताला तोड़ा। वो सभी लोग एक ग्रुप में छत के अंदर घुसे और घुसते ही उन्होंने अपने सामने खून के ड्रैग मार्क्स देखे और उसके बाद थोड़ी दूर पर उन्हें खून में लेटी हुई एक लाश दिखी थी। And that is it for the first part of Aarushi Talwar and Hemraj case. There is no conclusion in this video क्योंकि ये Part 1 है, but I just want to say one thing. मैंने इस केस की रिसर्च में बहुत ज़्यादा मेहनत करी है, so I am not asking for much, I am just asking you कि please like and drop a comment for the algorithm. I am 100% sure कि खून वगैरह की बात हो रही है इसमें तो ये सप्रेस हो जाएगी, so please do that thing for me and take care of yourself guys. Please keep your loved ones very close to you, and I will see you very very soon in the second part of this case. Bye bye.
Sonia, all I can say is that my life has come to an end. Aarushi and Rajesh were my life. I lost Aarushi 8 days ago in such a brutal way. And I know with all conviction, 100%, Rajesh doted on his daughter. This could, it couldn't be the way that they're suggesting this. It's totally untrue.